इस दृश्य में मॉर्गन एक शतरंज का टुकड़ा लेकर बंकर छोड़ देता है। जैसे ही वो बाहर कदम रखता है, वो ताजी हवा में सांस लेता है और मुक्ति की भावना का अनुभव करता है। लॉरेन फिर उसे निजी जेट तक ले जाती है, जहां हेरोल्ड उसे नए पहचान पत्र देता है और उसे अपने खाते के धन के बारे में जानकारी देता है। जैसे ही हेरोल्ड और मॉर्गन जेट पर चढ़ते हैं, लॉरेन उस जगह को साफ करने के लिए बंकर में वापस चली जाती है। इस दौरान उसे बिस्तर के नीचे जहर की एक बोतल मिलती है। हालांकि वो कोई प्रतिक्रिया नहीं देती, यह मानकर कि अब सब कुछ खत्म हो गया है। दूसरी ओर एमिलियो मॉर्गन की फाइल का पता लगाता है और उसे लॉरेन के घर पर पहुंचाता है। शाम को कैथरीन घर पहुंचती है और पैकेज खोलती है। कुछ क्षण बाद लॉरेन कमरे में प्रवेश करती है और देखती है कि उसकी मां उसके पैकेज को देख रही है। डरी हुई कैथरीन ने अपनी चिंता व्यक्त करते हुए पूछा कि लॉरेन के पास कार्सन थॉमस की तस्वीर क्यों है। लॉरेन स्पष्ट करती है कि उसका वास्तविक नाम मॉर्गन है और सच्चाई से खुलासा करती है कि उसके पिता ने उसे लंबे समय तक बंकर में कैद कर रखा था। जवाब में कैथरीन ने एक चौंकाने वाला खुलासा किया। दरअसल वो शख्स एक क्रूर सीरियल किलर है। कैथरीन पूछती है कि वह अभी कहाँ है, जिस पर लॉरेन उसे बताती है कि उसने उसे छोड़ दिया है। घबराहट की स्थिति में लॉरेन हवाई अड्डे की ओर भागती है, लेकिन उसे हेरोल्ड और पायलट के निर्जीव शव मिलते हैं। उसे जल्द ही एहसास हुआ कि मॉर्गन अब उसकी मां के पीछे है। इसके बाद लॉरेन तेजी से घर लौटती है और जब उसे कैथरीन वहां नहीं मिलती तो वह घबरा जाती है। भयभीत होकर वो बंकर की ओर भागती है और अपनी मां को बेहोश पड़ी हुई पाती है। जब वह अपनी मां की जांच करती है तो मॉर्गन छाया से दिखाई देता है और रोशनी बंद करके क्षेत्र को अंधेरे में डुबो देता है। फिर वह अचानक हमला करता है और उसे बांध देता है। होश में आने पर मॉर्गन ने वास्तविक सच्चाई का खुलासा किया कि वह वही था जिसने उसके पिता को जहर दिया था, जिसने अंततः उनकी जान ले ली। वो उस रात का भी जिक्र करता है जब उसने कैथरीन को एक गोली दी और उसके साथ जबरदस्ती की। आर्चर ने उसे ऐसा करते हुए देख लिया और परिणामस्वरूप उसने मॉर्गन को बंकर में भेज दिया। रास्ते में मॉर्गन ने आर्चर का ध्यान भटका दिया, जिसके परिणामस्वरूप एक पैदल यात्री से टक्कर हो गई। आगे के खुलासे से पता चलता है कि मॉर्गन ने ही शव को दफनाया था। आर्चर की आपत्तियों के बावजूद जब मॉर्गन ने पूरा दोष आर्चर पर मरने का विकल्प चुना, तो आर्चर ने जवाबी कार्रवाई करते हुए उसे शारीरिक रूप से वश में कर लिया और उसे बंकर में कैद कर दिया। ये सब सुनने के बाद लॉरेन ने उसे आश्वस्त करने की कोशिश की, यह आश्वासन देते हुए कि उसके परिवार ने वर्षों तक उसके साथ जो कुछ भी किया उसके लिए वह उसे न्याय दिलाने में मदद करेगी। हालांकि मॉर्गन का दावा है कि वह सिर्फ बदला लेना चाहता है और उन्हें वही दुख सहने की इच्छा व्यक्त करता है जो उसने तीन दशकों तक झेला है। वो प्रत्येक सदस्य के बारे में अपने रहस्यों का फायदा उठाकर परिवार की प्रतिष्ठा को नष्ट करने की अपनी रणनीति का भी खुलासा करता है। एक नाटकीय मोड़ में अंततः उसने खुद को लॉरेन का जैविक पिता बताया, जिससे वो स्तब्ध रह गई। जैसा कि यह सब हो रहा है, कैथरीन, जो अपने होश में वापस आ गई है, जमीन से बंदूक उठाती है और उसके सिर में गोली मार देती है। अंततः उसकी मौत हो जाती है। फिल्म तब खत्म होती है जब मां और बेटी बंकर पर गैसोलीन छिड़कती है और उसे जमीन पर जला देती है।